दोस्तों, महादेव शिव के चमत्कार की वैसे तो आपने लाखों, हजारों, करोड़ों घटनाएं सुनी होगी, परंतु दोस्तों आज इस वीडियो में हम एक जिस खास घटना के बारे में आपको बताने वाले हैं, इस घटना को सुनकर आप भी अपने मुंह से हर हर महादेव बोलने से खुद को नहीं रोक पाएंगे और इस वीडियो को लाइक करने से भी खुद को नहीं रोक पाएंगे। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम एक ऐसे चमत्कारी घटना के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आज से आठ से नौ साल पुरानी है। और दोस्तों यह घटना हमें लिखकर भेजते हैं सुरेंद्र जी। दोस्तों सुरेंद्र जी ने हमें हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पर आकर बताया है कि इनके गांव में एक बहुत ही यानी सौ से डेढ़ सौ साल पुराना महादेव शिव का एक बहुत ही चमत्कारी मंदिर होता है। जी हाँ दोस्तों, सुरेंद्र जी बताते हैं कि यह चमत्कारी मंदिर इस गांव के बसने से भी सौ से डेढ़ सौ साल पुराना है। यानी दोस्तों आप समझ सकते हैं कि वह एक कितना चमत्कारी मंदिर हो सकता है। अब दोस्तों सुरेंद्र जी बोलते हैं कि इस मंदिर में जितने भी भक्त आते हैं सभी की मनोकामनाएं पूर्ण होती है और सभी खुश होकर ही वापस लौटते हैं। अब दोस्तों सुरेंद्र जी गर्मी की छुट्टियां मनाने अपने गांव गए हुए होते हैं और वहां पर जाकर उन्हें पता चलता है कि शहरों से कुछ बड़े कॉन्ट्रैक्ट आ रहे हैं जिन्होंने इन पूरे गांव में एक मॉल बनाने की सोची है, जिसके कारण वह सभी झोपड़ियों को तोड़ देंगे, सभी कच्चे घरों को तोड़ देंगे और जो मंदिर है उसे भी हटाने का बोल रहे हैं। अब दोस्तों यह बात जब सुरेंद्र जी को पता लगती है तो सुरेंद्र जी बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाते हैं। वह सोचते हैं कि मेरा पूरा बचपन यहाँ पर बीता है, इस मंदिर को मैं आज से नहीं बचपन से ही देखता आ रहा हूँ और इस चमत्कारी मंदिर को हटाना कोई आम बात नहीं है। अब दोस्तों सुरेंद्र जी यहाँ पर समझ जाते हैं कि इस मंदिर को हटाने का अगर कोई प्रयास करता है तो उसके लिए बहुत बड़ा संकट आ सकता है। अब दोस्तों फिर भी वह कॉन्ट्रैक्टर जो रहते हैं वह नहीं मानते। सुरेंद्र जी उन्हें समझाने की बहुत कोशिश करते हैं कि आप इस मंदिर को ना हटाएं, आप चाहें तो हमारा पूरे गांव को हटा दें, हम सब कहीं और जाकर रह लेंगे, मैं इन सब के रहने की कहीं और व्यवस्था करवा दूंगा। परंतु सुरेंद्र जी उन्हें हाथ जोड़कर कहते हैं कि इस मंदिर को आप छोड़ दें ताकि जब हम चाहें जब आकर यहाँ दर्शन कर सके और भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना कर सके। परंतु दोस्तों वह कॉन्ट्रैक्टर कहते हैं कि हमने पूरा पैसा दिया है तो पूरी जगह भी लेंगे, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। अब दोस्तों वह कॉन्ट्रैक्टर तो नहीं मानता ही, सुरेंद्र जी भी केवल विनती ही कर सकते हैं और तो कुछ नहीं कर सकते हैं, इसलिए वह भी कुछ नहीं कहते और वहाँ से चले जाते हैं। अब दोस्तों अगले दिन होता ही ये कि वह कॉन्ट्रैक्टर जेसीबी और यह सब मशीनें लेकर आते हैं और सबसे पहले वह झोपड़ियाँ हटाने की कोशिश करते हैं। अब दोस्तों जैसे तैसे कर वह लोग झोपड़ियाँ तो हटा देते हैं, उसके बाद वह कॉन्ट्रैक्टर मंदिर हटाने की कोशिश करने लग जाते हैं। अब दोस्तों जेसीबी जैसे ही मंदिर के सामने आती है, जेसीबी स्टार्ट होती है और अचानक से दोस्तों बहुत ही तेज बारिश होना शुरू हो जाती है।
जी हाँ दोस्तों, पर वह कॉन्ट्रैक्टर फिर भी नहीं मानता है और बारिश में भी कार्य करने में लगे रहते हैं। अब दोस्तों, वह लोग मंदिर के आसपास की जगह तो खुदाई कर देते हैं, परंतु इतनी देर में पानी इतना ज़्यादा भर जाता है, इतनी तेज बिना रुके बारिश होती है कि जेसीबी का चलना एक तरीके से नामुमकिन हो जाता है। अब दोस्तों, सभी लोग वहाँ से जैसे तैसे कर निकलते हैं और फिर से उसी गाँव में आकर रहते हैं जिस गाँव को वह लोग तोड़ने की सोच रहे थे। यानी दोस्तों, वही गाँव उन लोगों की जान बचाता है पानी से। अब दोस्तों, सुरेंद्र जी फिर उस कॉन्ट्रैक्टर के पास जाते हैं, वो बोलते हैं, देखा आपने, यह चमत्कार है जो कि आपको मंदिर को तोड़ने से रोक रहा है। परंतु दोस्तों, वह कॉन्ट्रैक्टर फिर भी नहीं मानता है कि ऐसा कुछ नहीं होता है, यह सिर्फ एक आपदा थी जो कि कल तक खत्म हो जाएगी, हम कल पुनः आएंगे। अब दोस्तों, वह कॉन्ट्रैक्टर फिर पूरी टीम के साथ अगले दिन फिर आता है, फिर वही प्रयास करता है और दोस्तों इस बार उसकी जेसीबी स्टार्ट ही नहीं होती है। जी हाँ दोस्तों, पूरी सही जेसीबी वह लेकर आते हैं, परंतु अंत वक्त पर जाकर कुछ ना कुछ बाधा आ जाती है। बहुत कोशिश करते हैं परंतु फिर भी जेसीबी स्टार्ट नहीं होती है। फिर से सुरेंद्र जी उसके पास जाते हैं और पूरी घटना बताते हैं कि मान जाओ यह एक चमत्कारी मंदिर है, यहाँ अगर आपने कुछ करना चाहा तो आपके साथ बार बार ऐसी घटनाएं होती रहेगी। पर दोस्तों, वह कॉन्ट्रैक्टर फिर भी नहीं मानता ही। पुनः नई जेसीबी मंगाते हैं, फिर से जेसीबी आती है और फिर से जेसीबी के टायर पंचर हो जाता है, जिसके कारण वह जेसीबी भी नहीं चल पाती है। अब दोस्तों, वह कॉन्ट्रैक्टर सोचने लगता है कि कुछ ना कुछ तो हो रहा है, इसलिए वह कॉन्ट्रैक्टर फिर भी हार नहीं मानता है और इसे आठ से दस प्रयास करता है। कभी दोस्तों पुनः बाढ़ आ जाती है, कभी बहुत तेज बारिश होने लगती है, कभी जेसीबी के ड्राइवर की तबीयत खराब हो जाती है, कभी जेसीबी पंचर हो जाती है, कभी जेसीबी का स्टार्ट ही ना होना, अलग अलग तरह की घटनाएं वहां पर होने लगती है। परंतु कोई भी व्यक्ति बुरी सोच लेकर उस मंदिर के आसपास नहीं जा पाया। अब दोस्तों, उधर से एक अघोरी बाबा गुजर रहे होते हैं और बाबा जब यह पूरी घटना देखते हैं तो उस कॉन्ट्रैक्टर के पास जाते हैं और उस कॉन्ट्रैक्टर को कहते हैं कि वो अपने जीवन से संकटों को बढ़ा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बाबा उन्हें समझाते हैं कि यह कोई आम मंदिर नहीं है, एक बहुत ही बड़ा चमत्कारी मंदिर है, इसे मत तोड़िए, भक्तों को यहाँ पर रहने दीजिए, आप पूरे गांव को हटा दीजिए, पूरे गांव में आपको जितना मॉल बनाना है, जितनी सिटी बनानी है, सब कुछ कर लीजिए, परंतु इस जगह को छोड़ दीजिए। अब दोस्तों, कॉन्ट्रैक्टर आगे बात करता है और पूरी बात कंपनी में बताता है। वह तो समझ जाता है कि यह कोई आम बात नहीं है। अब दोस्तों, कॉन्ट्रैक्टर हार मानकर वहाँ से चला जाता है और फिर अगले दिन आता है और बोलता है कि मैंने आगे पूरी बात कर ली है, मेरे हिसाब से अब ना ही यह मंदिर हटेगा, ना ही इस गांव का एक भी घर हटेगा। जितनी झोपड़ियाँ उन्होंने हटाई थी वह बनाने का भी ऑर्डर वह लोग आगे से लेकर आ जाते हैं। दोस्तों, कॉन्ट्रैक्टर का यह ऑर्डर सुनने के बाद पूरे गांव में खुशी की लहर दौड़ उठती है।
हर भक्त का विश्वास महादेव के प्रति बढ़ जाता है कि हाँ, सच में यह एक चमत्कारी मंदिर है और जब तक हम लोग इस गांव में हैं पूरी पूरी तरह सुरक्षित रहेंगे। अब दोस्तों सुरेंद्र जी हमें बताते हैं कि पहले तो मुझे भी इन बातों पर यकीन नहीं हो रहा था कि यह मंदिर इतना चमत्कारी है, परंतु जब यह पूरी घटना मैंने अपनी आंखों से देखी तो मेरी आंखें भी भर आई। पूरे गांव में दिवाली सा माहौल था, मानो कि आज़ादी एक बार पुनः लौट कर आई हो। दोस्तों गांव वाले उस दिन को कभी नहीं भूल पाते हैं। सुरेंद्र जी ने यह घटना हमारे साथ इसलिए साझा करी ताकि हम यह घटना पूरे देश को बता सकें, ताकि उन लोगों का भरोसा भी महादेव शिव के प्रति और भी ज़्यादा बढ़ सके। तो दोस्तों अगर आप भी ऐसी चमत्कारी घटनाओं में मानते हैं, यकीन करते हैं, तो वीडियो को लाइक करिए, नीचे कमेंट में जाकर हर हर महादेव जरूर लिखना। और दोस्तों हम इस चैनल पर आपके लिए ऐसी चमत्कारी घटनाएं रोजाना लाते हैं, तो अगर आप भी ऐसी घटनाएं सुनने की इच्छा रखते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। जल्द मुलाकात करेंगे हम आपसे अगली ही एक और ऐसी सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।